Hello friends, once again welcome back in my YouTube. दोस्तों मैं हूं Akash Pandey और आप देख रहे हैं यूनिसेल मेकर सेल्फ यूनिक। कैसे हो आप लोग? दोस्तों आज के टाइम में अगर आप जॉब सर्च कर रहे होंगे तो आपको एक जॉब बहुत ज्यादा दिख रही होगी, that is three D detailer या फिर डिटेलर। अब आप सोचते हो कि सर ड्राफ्टिंग का जॉब पता है मुझे, स्ट्रक्चर का जॉब पता है, मॉडलिंग का पता है, ये डिटेलर की जॉब कहां से हमको दिखती है और बहुत ज्यादा मात्रा में दिखने लगी है। तो ये क्या होता है डिटेलर का जॉब और कैसे मिलता है, इसके बारे में आज के वीडियो में फुल सॉल्यूशन डिस्कस करने वाले। भाई डिटेलर के लिए सॉफ्टवेयर कौन कौन से सीखते हैं, कैसे अपग्रेड करके हम जा सकते हैं डिटेलर पर, किसको जाना चाहिए, फुल डिस्कशन इसके बारे में करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो के। जी गाइस, अगर आप इंडस्ट्री में जाओगे कभी भी तो आपको दो तरह के डिटेलर की जॉब मिलेगी, एक है टू डी डिटेलर, एक है थ्री डी डिटेलर। पहले उसे बता देता हूं कि डिटेलर करता क्या है। तो डिटेलर किसी भी स्ट्रक्चर डिजाइनर के डाटा को, जो स्ट्रक्चर डिजाइनर है उसके डाटा को डिटेल करके डिटेल ड्राइंग निकालता है। मतलब कोई भी अगर आपके पास प्लानिंग है तो पहले प्लानिंग को क्या किया जाता है, प्लानिंग मतलब autocad में प्लानिंग कर लिए, प्लान करने के बाद उसकी मॉडलिंग की जाती है by the help of three D modeller, जो भी आर्किटेक्ट या मॉडुलर जो भी है वो मॉडलिंग करता है। उसके बाद क्या होता है, उसकी एनालिसिस होती है by the help of STAAD and ETABS. अब जब यहां से एनालिसिस और डिजाइन हो जाती है structure engineer के माध्यम से, तो वो डाटा दिया जाता है डिटेलर को कि भाई देखो ये ये इतने ऐसे ऐसे ड्राइंग्स तैयार करनी है, तो that profile is called three D detailer profile. मतलब ये चौथे नंबर का प्रोसेस का आदमी है और ये एंड रिजल्ट यही प्रोड्यूस कर रहा है एक तरीके से देखा जाए तो। इसमें दो तरह के जॉब्स मैक्सिमम देखने को मिलेंगे आपको, एक टू डी एक थ्री डी। तो अब ये टू डी और थ्री डी डिटेलर क्या है भाई, ठीक है। तो two D detailer in the sense कि autocad के ऊपर आपको एक ड्राइंग बना के दे दी गई, उसमें बता दिया गया कि कॉलम में ऐसे ऐसे रेनफोर्समेंट डालना है और यहाँ यहाँ पर ऐसे ऐसे आपको लैपिंग्स एटसेट्रा प्रोवाइड करने हैं। ये आपको मिल गया autocad में। उसी में मिल गया कि स्लैब है, ये स्लैब में ऐसे ऐसे वन वे में ऐसे स्लैब जाएगा, बाद जाएगा और टू वे में ऐसे जाएगा, आपको एक्सप्लेन करके दे दिया गया, वो हो गया टू डी ड्राइंग्स। ऐसे ही टू डी में आपको फुटिंग का एक आइसोलेटेड फुटिंग का सेक्शन काट के दे दिया गया, बोला गया ऐसे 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 ड्रॉ कर लो। चलिए अच्छी बात है। तो that profile is what two D detailer profile. इसमें एक और चीज होती है, कुछ लोग autocad के माध्यम से इसी चीज को करते हैं, कुछ लोग rcdc से करते हैं। किससे? अभी autocad से थोड़ा कम करने लगे हैं लोग, rcdc यूज करने लगे हैं। rcdc के अलावा कई ढेर सारी कंपनियां जो rc CAD की प्लगइन को डाउनलोड करते हैं अपने autocad के अंदर। rc CAD अगर आपके पास नहीं है तो आप डाउनलोड कर लीजिए, उससे ऑटोमेटिक आप डिटेलिंग करके दे सकते हैं टू डी की। तो मतलब कौन कौन से सॉफ्टवेयर हेल्प कर सकते हैं अगर आप टू डी डिटेलर की प्रोफाइल में जाना चाहते हो तो autocad, RCDC और आरसी कैड। ये तीन सॉफ्टवेयर में से अगर किसी पर भी आपका अच्छा नॉलेज है या फिर तीनों आपको आता है तो आप बेस्ट 2D detailer की प्रोफाइल के लिए जा सकते हो गाइस। चलिए किसको जाना चाहिए बताऊंगा, पहले 3D detailer की बात कर लेता हूं। अब ये 3D detailer क्या होते हैं? 3D detailer मतलब जो 3D के अंदर डिटेल करके दें, मतलब कॉलम में जो रेनफोर्समेंट आप लगाने वाले हो, जो 2D में आपने दिया था कि एक बार यहाँ बारह एम एम का, दो बार बारह एम एम के, चार एम बार बारह एम एम के, ये एक्चुअल में लगे ना कैसे दिखेंगे, तो that is called three D detailings. मतलब 3D में दिखा दिया उसी डिटेलिंग को, तो 3D detailer की जॉब आ गई। इसके लिए कौन-कौन से सॉफ्टवेयर की हेल्प लगती है आपको, या फिर कौन-कौन से सॉफ्टवेयर के माध्यम से इस पे जा सकते हैं आप। पहला जो सबसे नीचे लेवल का अगर सॉफ्टवेयर बोलूँ तो revit स्ट्रक्चर होता है। revit स्ट्रक्चर के अंदर आराम से आप डिटेलिंग कर सकते हो, कंप्लीट डिटेलिंग करके उसका बीबीएस भी प्रोड्यूस कर सकते हो, एस्टिमेशन भी प्रोड्यूस कर सकते हो, पूरा काम revit स्ट्रक्चर के अंदर हो जाता है। दूसरा जो सॉफ्टवेयर है 3D detailer का, ये है एडवांस steel. क्या? एडवांस steel, और गल्फ कंट्रीज में बहुत ज़्यादा यूज होता है, ठीक है। एडवांस steel इंडिया में अभी थोड़ा सा कम देखा गया, कुछ कंपनियां मुझे पता है जो सीलो बंकर्स वगैरह बनाती हैं वो लोग यूज करते हैं, बट संख्या अभी भी एडवांस steel की कम है। स्टेयरकेस की जो डिजाइन करते हैं वो लोग इसको ज़्यादा यूज करते हैं। अब इसके बाद जो तीसरा जो थ्री डी डिटेलर का लाइक सॉफ्टवेयर है सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है वो है tekla स्ट्रक्चर्स। क्या है? Tekla structure. Tekla structure one of the highest software है थ्री डी डिटेलिंग करने का, मतलब सबसे बेस्ट सॉफ्टवेयर है थ्री डी डिटेलिंग करने का, कौन? Tekla स्ट्रक्चर्स। ओके जी, उससे कम वाला कौन सा है, मतलब उससे थोड़ा सा हल्का बोल सकते हो एडवांस steel, और उससे भी लोअर लेवल का अगर कोई है तो revit स्ट्रक्चर। तो अगर आपको या revit स्ट्रक्चर आता है या फिर tekla स्ट्रक्चर आता है या फिर एडवांस steel आता है, तीनों में से कुछ भी आता है तो आप अप्लाई कर सकते हैं थ्री डी डिटेलर की प्रोफाइल के लिए। ज्यादा कुछ इसमें पढ़ना नहीं रहता, सिर्फ आपको इतना पता होना चाहिए कि डिजाइन के, के जो रिजल्ट होगा उसको कैसे पढ़ेंगे, staad.pro का या etabs का। दूसरा आपको पता होना चाहिए बीबीएस कैसे क्रिएट करते हैं। तीसरा आपको उसके बारे में कि आपको क्रैंक क्या होता है, जैसे कि लैपिंग क्या होती है, क्रैंक क्या, क्योंकि सब कुछ डिटेल में रहेगा तो आपको पढ़ना पड़ेगा। चौथा आपको सेप कोड्स होते हैं, सेप कोड मतलब shape code zero zero straight bar, तो इस तरीके से आपको सेप कोड पढ़ना पड़ेगा। और साथ ही साथ बीबीएस का अच्छा नॉलेज चाहिए, बीम कॉलम फुटिंग स्लैब सबका। और बस उसके बाद tekla आपको अच्छे से आना चाहिए, या फिर एडवांस steel या फिर revit स्ट्रक्चर, तीनों में से कोई भी सॉफ्टवेयर। तो इससे थ्री डी डिटेलर की प्रोफाइल पर आप जा सकते हो। टू डी डिटेलर के लिए मैंने बता दिया autocad, RCDC and RC CAD. Clear है? दोनों को मिक्स कर दो। अगर अच्छी जॉब चाहते हो तो दोनों को मिक्स कर लो, मतलब दोनों को अगर आता है आप दोनों आपको, तो कंपनी के पास चॉइस होती है भाई कि टू डी भी इसको आता है, थ्री डी भी आता है। चलिए अच्छी बात है। अब इसमें किसको जाना चाहिए? इसमें जाने का जो पहला प्रेफरेंस होना चाहिए वो उन लड़कों का होना चाहिए जिन्होंने डिप्लोमा किया है।
अब बोलोगे सर डिप्लोमा वालों को आप क्यों बोल रहे हो? क्योंकि डिप्लोमा मतलब डायरेक्ट स्ट्रक्चर में जा ही नहीं सकते हैं, मतलब वो स्टेट और etabs की कंपनीज में जा ही नहीं सकते, लेकिन उनको स्ट्रक्चर में इंटरेस्ट है तो बेचारे क्या करेंगे। तो उनके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन हो सकता है क्या कि आप डिटेलर की प्रोफाइल पर आ जाओ। रीबार डिटेलर सुना होगा आपने, या फिर थ्री डी डिटेलर सुना होगा, अलग अलग नाम से प्रोफाइल्स है, या फिर tekla मॉड्यूलर सुना होगा, या revit revit मॉड्यूलर तो मॉडलिंग का हो गया, tekla मॉड्यूलर, tekla detailer सुना होगा आपने, और tekla एडिटर सुना होगा। सब प्रोफाइल का जो मर्ज है वो डिटेलर का प्रोफाइल है। तो थ्री डी डिटेलर पे सबसे पहले आपको जाना चाहिए डिप्लोमा वालों को, उसके बाद बीटेक वालों को जाना चाहिए। बीटेक के कई ढेर सारे बच्चे, कल मुझे एक बच्चे ने मैसेज किया था कि सर मैं बार बार ट्राई कर रहा हूं, 2018 का पास आउट हूं, लेकिन मेरी सीवी शॉर्टलिस्ट नहीं हो रही स्ट्रक्चर के लिए। अब उसके दिमाग में क्या चल रहा है, मुझे स्ट्रक्चर में जॉब चाहिए। तो सोच रहा है कि डायरेक्ट मुझे staad.pro के ऊपर कोई बैठा देगा, नहीं बैठाएगा। डायरेक्ट etabs के ऊपर कोई बैठा देगा, नहीं बैठाएगा। पहले आपको autocad के ऊपर काम करवाएगा। हर एक कंपनी आपके बेसिक को चेक करेगा, छह महीने साल भर, हो सकता है अगर आप ज्यादा कमजोर हैं तो दो साल, दो साल तक आपको नहीं टच करने देगा। अगर थोड़े इंटेलिजेंट है तो हो सकता है कि एक साल के बाद आपको स्टेड या etabs पर उसके पास अगर कंपनीज काम करती है तो आपको शिफ्ट कर देगा। तो अगर आप चाहते हो कि आपके करियर का गैप ना हो तो आप बेस्ट ऑप्शन है कि three D detailer, two D detailer में से किसी की जॉब मिले, और ये कुछ हद तक स्ट्रक्चर ड्राफ्टमैन से भी कोरिलेट करता है, तो आप आराम से इसमें जा सकते हो। और इसकी जो सैलरी होती है वो पंद्रह हजार के ऊपर ही रहेगी, या फिर पंद्रह हजार मिनिमम रहेगी फ्रेशर्स का। बाकी आगे बढ़ने पर कई ढेर सारी कंपनियां हैं जो कि अगर आपने tekla वगैरह पर काम कर रहे हो तो पैंतीस हज़ार चालीस हज़ार के आसपास भी आपको सैलरी दो से तीन साल के एक्सपीरियंस पर दे देती है। तो डिटेलर की जॉब बहुत ही बेहतरीन है उन सभी डिप्लोमा होल्डर्स का जिनको मॉडुलर मॉडलिंग में इंटरेस्ट नहीं है, लाइक revit में, 3ds max में, बीम में, इन सब में इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन वो स्ट्रक्चर में बड़े पैशनेट है। आ जाओ थ्री डी डिटेलर की प्रोफाइल पर, टू डी डिटेलर, डिटेलर की प्रोफाइल पर अच्छा ग्रोथ कर पाओगे। और डिग्री वाले वो बच्चे जो अभी चाहते हैं मुझे स्ट्रक्चर में एंट्री करना है बट हो नहीं पा रहा है, डिटेलर की प्रोफाइल पर आओ, क्योंकि जो डिटेलर अच्छा है वो बहुत अच्छा डिजाइनर बन सकता है, वो आप धीरे से वहां से अंदर ही शिफ्ट हो सकते हो। Thank you so much for watching this video, hope you like this guys. मैं कोशिश करता हूं कि आपको एक्यूरेट डाटा दिया जाए हर इंडस्ट्री का, तो मैंने three D detailer, two D detailer आपको आज एक्सप्लेन किया। आगे आप और भी किसी प्रोफाइल के एंट्री के लिए बैरियर में कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे बता दो, नीचे कमेंट करो। नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करेंगे आपके उस सोल्यूशन को भी लेके आए। Thank you so much for watching this video, hope you like this guys. जय हिंद, जय भारत।